नमस्कार दोस्तों, मेरे हाथ में देख सकते हो दो रिमोट है। एक तो है सेटअप बॉक्स का, सॉरी एक तो है सेटअप बॉक्स का, दूसरा है टीवी का। तो आप देख सकते हो कि टीवी का रिमोट जल्दी ख़राब होता नहीं है क्योंकि बहुत कम यूज़ होता है, लेकिन सेटअप बॉक्स का रिमोट बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है क्योंकि बार बार यूज़ होता है और बच्चे लोग गिराते भी बहुत है, उसकी वजह से भी ख़राब हो जाता है। तो गिराने की वजह से दोस्तों ये देख सकते हो ये सेंसर ख़राब हो जाता है। आगे का जो लाइट है उसको सेंसर बोलते हैं और ये सेंसर गिरने की वजह से ख़राब हो जाता है। ख़राब होने का एक ही कारण है कि इसका जो सोल्डरिंग मारा हुआ रहता है वो सोल्डरिंग छूट जाता है। तो वो तो आप एक सोल्डर मशीन लेके घर पर भी आप सोल्डरिंग कर सकते हो। और दूसरी बात है कि ये जो बटन है इसका, तो बटन आपको बार बार प्रेस करने की वजह से उसका अंदर का कार्बन चला जाता है। तो वो कार्बन आपको carbon paste बनाना पड़ेगा घर पे। और carbon paste बनाने की विधि मैं बताऊंगा आपको दोस्तों। सिर्फ दो सामान, दो चीज़ ही लगेगा उसका, और एकदम सिर्फ तीस रुपये का खर्चा, और तीस रुपये के खर्चे में आप carbon paste बना सकते हो घर के अंदर। और एक बार carbon paste अगर बना लेते हो आप तो फिर बाद में वो लाइफ टाइम तक यूज़ कर सकते हो, वो ख़राब नहीं होएगा पड़ा पड़ा। और आपको एक बार अगर तीस रुपये खर्चा करते हो तो कम से कम सौ डेढ़ सौ रिमोट आप कर सकते हो आराम से। तो दोस्तों ये जो बटन जो भी है समझ लो, ज़्यादा करके जो बटन यूज़ होता है ये अपना चैनल चेंज करने का, नहीं तो वॉल्यूम वॉल्यूम चेंज करने का जो है वो बटन ज़्यादा यूज़ होता है। तो दोस्तों उसका ही कार्बन ज़्यादा करके जाता है, क्योंकि पहले जैसा रिमोट आता नहीं अभी। पहले जैसा है, पहले एकदम रिमोट ऐसा ओरिजिनल आता था वो दस दस पंद्रह पंद्रह साल या बीस बीस साल भी ख़राब नहीं होता था। अभी जो रिमोट आता है दोस्तों कम से कम दो चार महीने तीन महीने में भी ख़राब हो जाता है। और तो उसका ज़्यादा करके ये कार्बन चला जाता है दोस्तों। ये कार्बन अपने को मार्केट में जल्दी मिलता नहीं है। तो वो कार्बन का पेस्ट मैं आज बनाना बताऊंगा आपको। और जैसे ही आप रिमोट को इसको खोल देते हो, खोलने के बाद ये रबड़ रहता है, रबड़ के ऊपर जो कार्बन रहता है वो कार्बन आपको जो काला काला डॉट डॉट दिखाई देगा दोस्तों, वो डॉट डॉट के ऊपर आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद अगर धूप में सुखा देते हो तो आधे घंटे में सूख जाए, अगर धूप में नहीं सुखाता है, छाया में सुखाते हो दो तीन घंटा लगेगा दोस्तों। तो उसके लिए मैं एकदम आपको आसान आइडिया बताता हूँ, और वो आपके आजू बाजू में वो ऐसा मतलब चीज़ बताऊंगा मैं जो आपके आजू बाजू में किधर भी मिल सकता है, ठीक है। और कोई रिपेयरिंग की दुकान पे अगर जाके पूछते हो तो भी आपको मिल जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ और इसको कैसे बनाना है वो पूरा वीडियो स्किप ना करें और ध्यान से देखें, नहीं तो फिर बाद बाद में आप बोलोगे कि ये जो चीज़ आपने बताया मेरे को काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ध्यान से ये वीडियो को देखिए और पूरा देखिए, और एकदम हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला दोस्तों, क्योंकि ये मैंने आजमाया हुआ है, आज से नहीं बहुत दिन से मैं उसको आजमा रहा हूँ। और अभी मैं सोचा कि चलो हमारे दोस्तों को भी बता दे, किसी को बता देते तो शायद किसका भला हो जाए। तो दोस्तों देख सकते हो, तो दोस्तों देख सकते हो ये है carbon paste मेरे हाथ में। ये carbon paste मैंने बनाया हुआ है और ये carbon paste आप घर पे बना सकते हो। मैंने जैसे बताया कि तीस रुपये खर्चा है, ज़्यादा कुछ खर्चा नहीं है। तो ये carbon paste आप घर पे आसानी से बना सकते हो। और ये जो मैंने ये दवाई की डब्बी इसके अंदर भरा हुआ है, तो आप भी इस दवाई कोई भी डब्बी एक ले लेना, उस डब्बी में भर के रख देना, लाइफ टाइम तक ख़राब नहीं होएगा। और ये मैंने बना के रख लिया है, और जब भी मेरे को यूज़ करना रहता है मैं इसको खोल के यूज़ करके वापस रख लेता हूँ। और कोई माचिस का कांडी रहे, अगरबत्ती का कांडी, उससे यूज़ कर सकते आपको। और अगर पड़ा पड़ा अगर गाढ़ा हो जाता है तो इसके अंदर हल्का सा पानी डाल के आप इसको वापस पतला कर सकते हो। तो दोस्तों ये देख सकते हो। और इसके ये जो मैं हिला रहा हूँ, इसमें जो खटखट बज रहा है दोस्तों, इसके अंदर एक लोखंड का मैंने नट डाला हुआ है। कि नट इसलिए डाला हुआ है कि ताकि वो हिल जाए अच्छे से। अगर नट नहीं डालूंगा तो ये हिलेगा नहीं दोस्तों, क्योंकि पतला पतला ऊपर आ जाए और गाढ़ा गाढ़ा नीचे चला जाएगा। इसके लिए मैंने इसके अंदर एक नट डाल दिया है, जो लोखंड का नट बोल्ट कुछ भी हो आपके पास, तो लोखंड का चीज़ या नहीं तो कोई ऐसा वजनदार कंकर भी डाल सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। एक कंकर भी डाल दोगे तो ताकि वो हिलाने में एकदम उसको आप हिला सकते हो आसानी से, ताकि वो मिक्स हो जाए अच्छे से। तो
और एक बात दोस्तों, ये carbon paste आप जो बच्चे लोग पियानो वगैरह बजाते हैं, छोटा मोटा कोई भी अगर प्रोडक्ट होता है अपना, समय समझ लो अगर खिलौना वगैरह रहता है या फिर Casio पियानो कुछ भी रहता है, तो उसका बटन अगर काम नहीं करता दोस्तों, उसके ऊपर भी आप अप्लाई करके उसको भी यूज कर सकते हो। ये carbon paste बहुत काम की चीज़ है दोस्तों। कोई भी अगर जो जिस चीज़ के अंदर जो ऐसे बटन वगैरह रहता है जिसके अंदर कार्बन लगा है दोस्तों, तो वो कार्बन वाला बटन जो भी रहेगा उसमें आप हर बटन में यूज कर सकते हो दोस्तों। भारी से भारी अगर पियानो रहे या हल्का रहे, इसमें भी आप ये carbon paste यूज कर सकते हो।
चलिए दोस्तों, carbon paste बनाने की विधि सीखते हैं। चलिए।
देख सकते हो दोस्तों, मेरे हाथ में कार्बन है। ये कार्बन का टुकड़ा जूना पुराना ले लेना। कोई भी अगर रिपेयरिंग की दुकान पे जाके बोलते हैं जूना पुराना कार्बन का टुकड़ा दे दो तो उधर से मिल सकता है, और नया लेना चाहते हो तो नया भी मिल जाएगा, बीस पच्चीस रुपये में जोड़ी मिल जाएगा दोस्तों। ये आपको हार्डवेयर की दुकान पे लेने जाओगे तो भी ये कार्बन मिल जाएगा, जो मिक्सर वगैरह में लगता है या फिर कटर मशीन या फिर कोई भी मोटर वगैरह में कार्बन लगता है, वो वाला कार्बन है दोस्तों। तो इसको कूट पीस के एकदम बारीक पाउडर बना लेना है। बारीक पाउडर बनाने के बाद ये चाय छानने की छन्नी से छान लेना अच्छे से, और छानने के देख सकते हो जैसा मैं पाउडर बनाया एकदम, ताकि एकदम बारीक बारीक पाउडर ये कटोरी में रह जाए और थोड़ा दानेदार है वो ऊपर रह जाए। तो अपने को दानेदार को वापस कूट पीस के मांगता तो फिर से छान के एकदम ले लेना है। अपने को बारीक बारीक पाउडर ही मांगता है, एकदम गाढ़ा नहीं मांगता है। जितना हो सके उतना बारीक करना है दोस्तों, और थोड़ा टाइम लगेगा तो चलेगा, लेकिन जितना बारीक हो सकता है उतना बारीक करना पाउडर को। और फिर अच्छे से छान के जो गाढ़ा गाढ़ा ऊपर का कंकरदार है साइड में रख रख देना आपको, और बारीक बारीक पाउडर ले लेना है। और बारीक पाउडर लेने के बाद एक खाली डब्बी भी ले लेना है आपको। और ये पाउडर देख सकते हैं एकदम बारीक वाला, और ये पानी है दोस्तों सादा वाला, और गर्म पानी तो गर्म ले लेना। और ये है दोस्तों खाने वाला गोंद, ये गोंद ले लेना आपको। तो जितना पाउडर उससे डेढ़ गुना ले लेना है। अगर अंदाज से लेते हो, ज़्यादा ले लेते हो तो भी कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि ये गोंद चिपकने के लिए रहता है दोस्तों, पेस्ट बनाना है अपने को। तो ये गोंद और पानी, और हो सकता है तो पानी गर्म ले लेना है। और ये गोंद मैं इसमें निकाल लेता हूँ अंदाज से, पाउडर से थोड़ा ज़्यादा ही गोंद है तो ये निकाल लेता हूँ, और कम पड़े तो गोंद और ले लेना। और इसमें पानी डाल के दस पंद्रह मिनट रख देना ताकि ये अच्छे से गल जाएगा दोस्तों, पेस्ट बन जाएगा अब इसका, और एकदम पानी के जैसा हो जाएगा। और थोड़ा गोंद कम है मैं और डाल देता हूँ इसमें। और ये दस पंद्रह मिनट इसको मैं पड़ा रखता हूँ तो एकदम पिघल के पानी बन जाएगा दोस्तों। और फिर बाद में ये पाउडर इसमें मिक्स कर देंगे। और खाली बोतल दोस्तों कोई भी चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि दवाई का ही चाहिए, कोई भी बोतल रहेगा उसमें अपने को भरने के लिए चाहिए। तो ये देख सकते हो ये पेस्ट बन गया है अच्छे से गल के तैयार। और इसमें मैं पाउडर डाल देता हूँ। और पाउडर डालने के बाद अच्छे से इसको हिला लेना है दोस्तों, अंगुली से हिलाओ या कोई भी चीज़ से हिला सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो अच्छे से हिलाना, उसको मिक्स करने में थोड़ा टाइम लग सकता है, पाँच दस मिनट लग सकता है। तो अच्छे से उसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद दोस्तों इसको डब्बी में एक में नट डाल देता हूँ, कोई वजन कंकर वगैरह डाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं। और डब्बी में भर के उसको रख देता हूँ आधा घंटा। आधा घंटे के बाद उसको निकाल के फिर से कटोरी में थोड़ा गर्म कर लेना है दोस्तों। एक एक बार अगर उबाल के थोड़ा गर्म कर लोगे तो एकदम अच्छे से गाढ़ा पेस्ट बन जाएगा दोस्तों। पेस्ट बनने के बाद आपका carbon pest तैयार हो गया दोस्तों। इसको गर्म करना ज़रूरी है दोस्तों। अगर गर्म नहीं करोगे और गाढ़ा ही ज़्यादा पतला भी मत रखना, मीडियम रखना। अगर ज़्यादा पतला कर दे दोस्तों चिटकेगा नहीं, और फिर नहीं तो आप बोलोगे कि काम नहीं कर रहा है। तो thank you दोस्तों, फिलहाल के लिए इतने, मिलते हैं अगले वीडियो में।